लोकसभा चुनाव को लेकर जिला प्रशासन गुरूग्राम ने भी कमर कस ली है। गुरूग्राम लोकसभा में कुल 9 विधानसभा है, जिसमें से गुरूग्राम जिले की 4 विधानसभा है। इन चारों विधानसभा में कुल 10 लाख के करीब मतदाता हैं। गुरूग्राम में लोकसभा चुनाव को लेकर जिला प्रशासन तैयारियों में जुट गया है। गुरूग्राम लोकसभा हरियाणा की सबसे बड़ी लोकसभा है। वहीं इसमें करीब 21 लाख मतदाता अपने मत का प्रयोग करेंगे। किसी तरह की कोई कमी न रह जाए, इसके लिए गुरूग्राम जिला प्रशासन की तरफ से अधिकारियों की ड्यूटी सुनिश्चित करना शुरू कर दिया है। सभी मतदान केंद्रों पर सुरक्षा और सुविधा के इंतजाम की भी रूपरेखा तैयार की जा रही है। गुरूग्राम में इस बार मतदाताओं को आकर्षित करने के लिए खास करके महिलाओं को उनके लिए पिंक मतदान केंद्र बनाया गया है, जिसमें सभी महिलाएं तैनात रहेंगी।
हुए थे उससे शुरू किया है। उसमें एक बूथ होता है जिसमें वोटर्स तो हमारे मेल और फीमेल दोनों ही होंगे जो यूजुअल बूथ पे होते हैं, परंतु जो उसका स्टाफ होगा, जैसे आपके presiding officer, assistant presiding officer, PNs, बाकी supporting staff, even police deployment, वो हमारा सारा फीमेल स्टाफ होगा।
उससे क्या message, what is the use?
The use और rather the message that I feel is women empowerment and we all are equals. और कोई ऐसी बात नहीं जो ट्रेडिशनली एक माइंडसेट रहती है कि it's a tough job, election conduct कराना, आपको एक दिन पहले स्थापित होना पड़ता है और आपको पूरी प्रक्रिया होते होते अगला रात हो जाती है। तो ऐसा कोई नहीं कि it is some gender dominant या gender specific role, it can be done admirably and equally well by any gender.
Sir, सुरक्षा और सुविधा के लिहाज से टोटल कितने फोर्सेस लगाई गई हैं और कितने कर्मचारी?
गुरूग्राम में सुरक्षा के लिहाज से अभी से पुलिस अधिकारियों के साथ बैठक कर एक मैप तैयार किया जा रहा है, जिससे किसी तरह की कोई कोताही ना बरती जाए। वहीं ज्यादा से ज्यादा मतदाता अपने मतदान का प्रयोग करें, इसको लेकर भी पूरी तैयारी की जा रही है कि लोगों को जागरूक किया जा सके। कॉलेज और गांव-गांव जाकर शहर की सोसाइटियों में हर जगह जाकर प्रशासन की तरफ से जो टीम बनाई गई है उसके माध्यम से नुक्कड़ नाटक के जरिए भी जागरूक किया जा रहा है। इसके अलावा गुरूग्राम में इस बार बड़ी संख्या में युवा वोटर भी शामिल हैं, जिसमें करीब 1 लाख वोट नए बने हैं।
देखिए, करीब 1100 हमारे बूथ हैं। हर एक बूथ पे आप एवरेज 4 to 5 हम लेके चलें मैन पावर, प्लस हमारा supporting staff, receipt, dispatch, counting का। So basic man power other than security would be in the range of around 700 to 7500। परंतु अब हम इसमें सिक्योरिटी भी डिप्लॉयमेंट ऐड करें depending on sensitive, hyper sensitive और हमारे critical polling booths. So I think जो कंप्लीट मशीनरी है सिर्फ आपके 1100 बूथ पे, तो it would be in the range of 15,000। एक
सर, दिव्यांग या फिर इसके अलावा जो 90 प्लस जैसे एज ओल्ड एज के हैं, उनके लिए क्या आपने इंतजाम करा है क्या?
यस, बिल्कुल जी। दिव्यांग हमारे जन है, अगर वो वोट देने में उन्हें कोई परेशानी आ रही है, सहूलियत चाहिए, व्हील चेयर हो अथवा एक सपोज़ काफ़ी बड़ी उम्र हो गई या फिर नहीं खुद आ सकते, तो हम यही प्रयास करेंगे कि उनके पिकअप तथा ड्रॉप ऑफ की फैसिलिटी हो। और 1950 हेल्पलाइन इसीलिए मैं चाहता हूँ आप सबसे हम पब्लिसाइज़ कराएं, एडवांस में हमें बताया जाए, हम उसी हिसाब से अपनी तैयारियाँ भी रखेंगे।
कोई भी मतदाता मतदान करने से ना चूके, इसके लिए भी प्रशासन की तरफ से प्रयास किया जा रहा है। वहीं इस बार गुरूग्राम में चुनाव को लेकर द्रोणाचार्य कॉलेज को सेंटर ना बनाकर गर्ल्स कॉलेज सेक्टर 14 को चुना गया है। इस कॉलेज में सभी ईवीएम मतदान के बाद रखी जाएगी और यही मतगणना होगी। जिला प्रशासन ने इस बार इसे इसलिए चुना है क्योंकि इस कॉलेज की कनेक्टिविटी काफी बेहतर है। Rishabh Thakral, गुरूग्राम, CMN।
Right from आपके BLO से जब वो EPIC card issue करता है और साथ में जब वोटिंग के दिन आपका वो क्रॉस चेक किया जाता है, प्लस जो हमारे BLAs होते हैं, आपके बूथ लेवल एजेंट्स सब पॉलिटिकल पार्टीज़ के, तो वो इसी पर्पज़ से ECI वहाँ स्थापित करता है कि कोई भी BLA objection कर सकता है अगर उन्हें अंदेशा हो कि कोई गलत वोट डाली जा रही है, तो ये राइट उनके पास रहता है और वो उसी समय क्रॉस चेक भी किया जाएगा।
सर, इस बार गुरूग्राम की बात की जाए तो युवा वोटर्स कितने हैं और नई वोटर कितने हैं?
देखिए, अराउंड 10.8 लैक्स जो हमारे गुरूग्राम की चारों विधानसभा की अगर हम जोड़ के फिगर देखें, उसमें जो फर्स्ट टाइम वोटर्स होंगे तो एक रफ एक्सपेक्टेशन है कि they would be at least in the range of 1 to 1.5 lakhs.
Sir, जिनके वोट नहीं है उनके किस तरह से होगा, वोटर कार्ड नहीं है जिनके?
एब्सोल्युटली, अगर आपकी कोई भी हमारे नागरिक है जिनकी वोट ना बनी हो तो अभी भी समय है, until the last day of nomination vote बनवा सकते हैं। ECI के इसमें क्लियर, हमारे Representation of People Act is quite clear. और अगर EPIC card नहीं है तो अभी भी समय है EPIC card obtain करने का। किसी कारणवश अगर वोटिंग के दिन हम नहीं उसे ला पाते या सपोज we lose it, तो आपके पास 11 अन्य हमारे ऐसे आइडेंटिटी प्रूफ्स रहते हैं जो कि मान्य हैं और वो सूची भी हम आपसे सर्कुलेट कर लेंगे। अगेन मैं रिक्वेस्ट करूँगा आप उसे काइंडली सर्कुलेट that.
Sir, आमतौर पर देखा।